वेलकम बैक गाईज, केन हीर सो फाइनली लंबे इंतिजार के बाद इस साल का वो फ्यूचर यस्टोंटी ट्रियाल्टा में आने वाला है लेकिन उससे पहले यस्टोंटी फॉर अल्डरा के कुछ अपडेट्स के बारे में जान लेते हैं एक इंट्रिवे में सौथ कोरिया के मिनिस्टर आफ साइन्स और ICT ने अनौन्स किया है कि सौथ कोरिया के सारे डॉमिस्टिक ब्रैंड्स ने नेक्स्ट येर से अपने फॉन्स में सेटलाइट कम्यूनिकेशन फ्यूचर लाँच करने वाले हैं फिर तो सामसंग एक लौता ब्रैंड है जो सौथ कोरिया के बड़ी कम्पनीज में से एक है इसका मतलब ये कहना सेफ होगा कि S24 लाइनप में सेटलाइट कम्यूनिकेशन फ्यूचर रहेगा अलड़ी हम आईफोन में देख चुगे हैं लेकिन S24 Ultra के सेटलाइट कम्यूनिकेशन एक्चुली बेटर होने वाला है आईफोन 14 प्रो मैक्स के सेटलाइट कनेक्टिवीटी से iPhones के satellite connectivity में सिर्फ एकी side में communication कर सकते हैं means सिर्फ अपनी तरफ से SOS emergency के लिए use कर सकते हैं मगर Samsung के satellite features में on other hand two way communication support मिलता है इसका मतलब सिर्फ emergency situation में ही नहीं जहां cellular network भी नहीं है वहीं भी regular messaging के लिए use कर सकते हैं जो इसको बनाता है world first satellite communication feature इसमें होने वाले conjunction को avoid करने के लिए Samsung ने 160 character messages preset contact list allow कर सकता है Apple के contrast से बिल्कुल opposite है जहां Apple बिल्कुल भी allow नहीं करता own messages करने और contact list में से किसी को भी select करने के लिए जिसे आप particularly send करना चाहते हो Samsung के इसी supplement को Apple से बहतर बनाता है लेकिन बात यह है कि SOS features free होगा या नहीं regular messaging के लिए may भी paid हो सकता है इसके बारे में अभी भी कोई clarity नहीं है इसके बारे में updates देता रहोंगा so be sure to subscribe Next, हमारे पास Yashnit 4 Ultra के new telephoto camera के बारे में details है recently Ice Universe ने post किया था कि Yashnit 4 Ultra में new 50 megapixel 3x telephoto camera रहने वाला है जो Yashnit 3 Ultra से 5 गुना ज्यादा है इसके अलाव भी sensor size और pixel size भी reveal किया है जो और भी बड़े होंगे phone में Yashnit 3 Ultra के 1 by 3.52 inches camera sensor के मुकाबले 1 by 2.52 inches camera sensor यूज होगा एक बड़ा sensor और high resolution camera सिर्फ quality में ही improve नहीं करेगा 5X जैसे non-native zoom levels को भी significantly improve होगा unfortunately 10X periscope zoom camera का hardware same ही रहेगा इसका मतले वे यह ने की quality में same ही रहेगा new chipset और ISP से upgraded होंगे जो इसमें difference लाएंगे South Korea के media से यह भी confirm हुआ है कि Yashnit 4 Ultra में new 13 gen AMOLED display यूज होगा जो और भी thin होगा bright और rich colors produce करेगा इस बार भी iPhone 15 में 12 gen display यूज होगा इसके बारे में आपका क्या opinion ने comment करना for more updates subscribe to channel and always see you in next video